हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बता दूं कि जितने भी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन जारी होते हैं उनकी सूचना मेरे द्वारा आप लोगों को समय पर दी जाती है। आवेदन की जो last date है उससे पहले ही वीडियो बना दिया जाता है, लेकिन कई बार यूट्यूब की तरफ से जो है आप लोगों के पास नोटिफिकेशन लेट पहुंचता है, जिससे कि date निकल जाती है। तो बहुत सारे कैंडिडेट जो है कमेंट में कहते हैं कि इसकी date तो निकल गई। ऐसे में आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में बेल बटन को प्रेस जरूर करना है ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। अगर नहीं भी आता है तो आप लोग चैनल पर जाकर जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड किए जाते हैं उनको देखते रहें कि आज की date में कौन सा वीडियो अपलोड किया गया है। हो सकता है आपका सब्जेक्ट रहा हो, आप जहां के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वही vacancy हो, ठीक है। ऐसे में जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों के हाथ से निकल जाती है। तो चैनल पर बने रहें, रेगुलर वीडियो अपलोड होते हैं। बहुत ही छोटे वीडियो बनाती हूँ मैं, पाँच मिनट या ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो दस मिनट तक का ही वीडियो होता है। तो वीडियो जो है वो आप देखा करें अच्छे से। यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं, लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है उसमें शेयर किया जाता है, ताकि आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर और complete जो है विज्ञापन पढ़ें और उसके बाद जो है वो अप्लाई करें। मेरे द्वारा जितने भी वीडियो अपलोड किए जाते हैं वो सभी ऑथेंटिक vacancy के नोटिफिकेशन होते हैं, कोई भी गलत सूचना आप लोगों को वीडियो में नहीं दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे एमपी पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से जो विज्ञापन जारी किया गया था 20 विषयों में sarkarinaukri की पात्रता परीक्षा। जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहेंगे, 21 मार्च से ऑलरेडी स्टार्ट है आवेदन। सभी राज्यों के कैंडिडेट यहां पर आवेदन करने के योग्य रहेंगे। तो चलिए देख लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर। ये ऑफिशियल वेबसाइट है Madhya Pradesh public service commission की और यहाँ पर एडवर्टीजमेंट में सबसे ऊपर ही आप लोगों को दिखाई देगा advertisement for state eligibility test. 19 पेजों की ये पीडीएफ फाइल है। जो भी महत्वपूर्ण चीज होंगी जो कि आपका जानना जरूरी है फॉर्म भरने से पहले, वो मैं आप लोगों को यहाँ पर हाईलाइट करके बता दूंगी। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग राज्य पात्रता परीक्षा है 2024 हेतु विज्ञापन। ऑनलाइन आवेदन भरने की प्रारंभिक तिथि है 21 मार्च 2024, अंतिम तिथि रहेगी 20 अप्रैल 2024 12 बजे तक। परीक्षा शुल्क जो भी एमपी के मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं, एससी एसटी अन्य पिछड़ा वर्ग, ईडब्ल्यूएस, दिव्यांगजन श्रेणी के, तो उनके लिए जो परीक्षा का शुल्क रखा गया है दो सौ पचास रुपए और इसमें चालीस रुपए और भी जो है लगेंगे, पोर्टल शुल्क रहेगा, ठीक है, यानी कि टू नाइन्टी रुपीज जो है यहाँ पर लगेंगे। जो बाहरी राज्य के कैंडिडेट हैं और जनरल कैटेगरी एमपी के हैं तो उनकी यहाँ पर लगेगी 540 आवेदन शुल्क। त्रुटि सुधार की अवधि बिना विलंब शुल्क पचास रुपए प्रति सत्र होगी।
ये जो परीक्षा है ये 20 विषयों में आयोजित की जाएगी। इसमें दो प्रश्न पत्र होंगे। पहला जो होगा जो कि सभी के लिए कंपलसरी सामान्य प्रश्न पत्र जीके का पोर्शन रहेगा और दूसरा जो है ऐच्छिक चयनित विषय आपका होगा। विषय जो 20 हैं वो आप लोगों को बिल्कुल अभी दिखा देंगे। तो यहाँ पर सब्जेक्ट देखें पहले, chemical science, commerce, economics, English, geography, Hindi, history, home science, law, library and information science, life science, mathematics science, philosophy, physical education, physical science, political science, psychology, Sanskrit, sociology and yoga. तो 20, 21 विषय हैं योगा के मिलाकर, ठीक है। और इसमें सब्जेक्ट कोड दिए हुए हैं, जब आप आवेदन करेंगे तो सब्जेक्ट कोड ध्यान में रखना। syllabus जो है इंग्लिश में और हिंदी में जल्द ही पोर्टल पर उपलब्ध हो जाएगा। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता ध्यान दें, अभ्यर्थी केंद्रीय अधिनियम या राज्य अधिनियम द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय या शैक्षणिक संस्थान या विश्वविद्यालय अनुदान आयोग 1956 के अधीन स्नातकोत्तर उत्तीर्ण यानी कि मास्टर डिग्री आपकी complete होनी चाहिए या फिर मास्टर डिग्री आपकी लास्ट ईयर चल रही हो तो भी आप यहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं। आपके जो है न्यूनतम 55% मार्क्स जो है वो आपके होने चाहिए मास्टर डिग्री में। आरक्षित जो श्रेणी है तो उनके लिए 50% अंक होना अनिवार्य है। ईडब्ल्यूएस श्रेणी के अभ्यर्थियों को यूजीसी के निर्देशानुसार अनारक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों के समान ही स्नातकोत्तर उपाधि में न्यूनतम 55% अंक प्राप्त किए हों, ठीक है। तो ध्यान रखें मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए 55% मार्क्स के साथ में जनरल कैटेगरी के लिए। यहाँ पर जो है कितने मार्क्स जो है वो आपको लाने होंगे, कितने प्रतिशत मार्क्स आपको लाने होंगे, तो जो जनरल कैटेगरी है उनको न्यूनतम जो है 40% मार्क्स आपको जरूरी है लाना पास होने के लिए। बाकी जो कैटेगरी है उनको 35% मार्क्स जो है वो लाने जरूरी रहेंगे। तो ये पात्रता परीक्षा है। एग्जाम सेंटर कहाँ रहेंगे, तो इंदौर, भोपाल, ग्वालियर, जबलपुर, रीवा, सतना, सागर, उज्जैन, नर्मदापुरम, शहडोल, खरगोन और रतलाम, यहाँ पर रहेंगे आपके एग्जाम सेंटर। तो सबसे प्रथम जो प्रश्न पत्र अनिवार्य सामान्य प्रश्न पत्र शिक्षण एवं शोध अभिवृत्ति यानी जनरल paper रहेगा, 50 क्वेश्चन होंगे 100 मार्क्स के। चयनित ऐच्छिक विषय आपका खुद का जो सब्जेक्ट रहेगा तो उसमें 100 प्रश्न होंगे, एक दो दो मार्क्स का एक क्वेश्चन रहेगा यानी 200 मार्क्स के। आपको 3 घंटे 180 मिनट का जो है समय दिया जाएगा। कुल आपका 150 मार्क्स का जो है वो प्रश्न होगा और ऑफलाइन मोड में रहेगा। दोनों ही प्रश्न पत्र जो है ऑब्जेक्टिव टाइप जो है आपके क्वेश्चन रहेंगे।
तो 20 विषयों में जो ये परीक्षा जो है वो आयोजित की जाएगी। प्रत्येक सही उत्तर के लिए अभ्यर्थी को दो अंक और यहाँ पर जो है कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। ध्यान रखना, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी कि पूरे आपको क्वेश्चन करके ही आने हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम से होगा और बाकी डिटेल आप लोग इस वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। बाकी इंपॉर्टेंट बात तो मैंने आपको बता ही दी है। उसके बाद जो है आप देखें आवेदन पत्र कैसे भरेंगे। तो ऑनलाइन आवेदन पत्र जो है वेबसाइट पर आपको जाना होगा, फॉर्म आपको मिल जाएगा। उसके बाद शुल्क आप लोगों को यहाँ पर क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के माध्यम से आपको देना होगा। तो ये जो है आप लोग घर पर भी जो है वो भर सकते हैं। syllabus के लिए जो है आप लोग जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसे चेक करते रहें, यहीं पर जो है syllabus भी अपलोड किया जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.